नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब हमारे पास आ गई है आखिरी रचना, जो कि है त्रिभुज की रचना, जब उसमें परिमाप दिया गया हो और दो आधार कोण दिए गए हों। तो सबसे पहले आइए इससे संबंधित एक प्रश्न देख लें और प्रश्न में हमसे क्या कहा गया है कि हमको एक त्रिभुज की रचना करनी है एबीसी की, जिसका परिमाप 12 सेंटीमीटर है और आधार कोण 60 डिग्री और 70 डिग्री है। तो सबसे पहले आप इसके लिए क्या करिए कि एक 12 सेंटीमीटर की ही रेखा खींच लीजिए। मान लीजिए हमने 12 सेंटीमीटर की रेखा खींच ली। अब 12 सेंटीमीटर की रेखा खींचते हुए आपको ये ध्यान देना है कि त्रिभुज एबीसी है तो इसके जो दो अंत या फिर सिरे कह लूँ मैं, वो एबीसी ना होकर के कुछ और ही एक्स वाई नाम आप दीजिए। अब इसके बाद आप एक्स पर जो ये कोण दिए गए हैं साठ डिग्री, इनको बना लीजिए। देखिए साठ डिग्री हम जो है वो स्वयं से बना सकते हैं, रचना कर सकते हैं, तो इसको साठ डिग्री बना लीजिए। परंतु दूसरा कोण जो हमें सत्तर डिग्री दिया गया है उसके लिए हमें किसका प्रयोग करना पड़ेगा, चाँद का। तो चाँद के प्रयोग से आप सत्तर डिग्री का एक कोण बनाइए। जब आप सत्तर डिग्री और साठ डिग्री का कोण बना चुके हों तो इन दोनों ही कोणों के समद्विभाजक बना लीजिए, वो बनाना आपको आता ही है। और जब आप समद्विभाजक बनाएँगे तो आपको कुछ इस प्रकार की दशा दिखेगी। ठीक है, अब यहाँ पे इनके समद्विभाजक जिस जगह पे प्रतिच्छेद करेंगे वो तीसरा शीर्ष हो जाएगा ए, और बाकी दोनों शीर्ष हमको ए और बी पर ही मिलेंगे। अब आपको क्या करना है कि ए और मान लीजिए ये एक्स था तो इसका एक आपको समलंब द्विभाजक बनाना होगा। तो जब आप इसका समलंब द्विभाजक बनाएँगे तो एक ऊपर और नीचे त्रिज्या लगाएँगे, चाप लगाएँगे और एक ये, और फिर इन दोनों ही चापों से गुजरती हुई एक आप जब रेखा बनाएँगे तो आपको ये कोण 90 डिग्री मिल जाएगा। इसी प्रकार की क्रिया जब आप इस तरफ करेंगे तो आपको ये, ये और साथ में ये और ये मिल जाएगा, और जो कि जब आप जोड़ेंगे इस तरह से तो फिर से आपको दो बिंदु मिलेंगे। तो ये जो पहला बिंदु है ये बी हो जाएगा और ये सी हो जाएगा। और जब आप इसको जोड़ेंगे, मतलब कि ए, बी और सी को जोड़ देंगे, तो आपको जो त्रिभुज चाहिए उसकी रचना मिल जाएगी। तो मैं अगर दोबारा चरण बता दूं तो क्या-क्या है। सबसे पहले हमने परिमाप के बराबर एक सीधी रेखा खींच ली, फिर इस सीधी रेखा पे ही हमें दो शीर्ष मिलने वाले हैं। तीसरे शीर्ष को हमें ढूंढना है। तीसरे शीर्ष के लिए आपने बाकी दोनों ही सिरों पे जो दो आधार दिए गए थे उनको बनाया, कोण को, फिर उन दोनों ही आधारों का कोणीय द्विभाजक बनाया, उसका प्रतिच्छेद बिंदु हमारे पास तीसरा शीर्ष आ गया। फिर तीसरे शीर्ष और x के बीच की जो रेखा खंड थी उसका हमने समलंब द्विभाजक बनाया और a और y के बीच की रेखा का भी समलंब द्विभाजक बनाया। उसने जहाँ पे इस वाली आधार रेखाखंड को प्रतिच्छेद किया वो बिंदु B और C हो गया। और जब हमने A, B और C को जोड़ दिया तो हमें जो अज्ञात यहाँ पे त्रिभुज था या फिर यह कह ले जो युक्त त्रिभुज था वो मिल गया।